हेलो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करने जा रही हूँ छोटे आलूओं की बहुत ही यूनिक रेसिपी जो कि बहुत ही टेस्टी बनती है। इसके लिए मैंने यहाँ पे 500 ग्राम छोटे वाले आलू लिए हैं। इनको मैंने बॉईल कर लिया है। अब हम इसमें एक फॉक की हेल्प से इस तरीके से छेद कर लेंगे ताकि ग्रेवी का जो फ्लेवर है वो इनमें अच्छे से आ सके इस तरीके से। और यहाँ पे मैंने कढ़ाई में ऐड करा है दो बड़े चम्मच तेल। तेल गर्म होने के बाद हम इसमें आलूओं को ऐड कर देंगे और इसे हम लो मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे जब तक कि अच्छे से इसके ऊपर एक क्रिस्पी कोटिंग ना आ जाए। इस तरीके से जब तक हमारे आलू यहाँ पे फ्राई हो रहे हैं, यहाँ पे हम जो ग्रेवी है उसका मिक्सचर रेडी कर लेते हैं। इसके लिए लेंगे ढेर सारा धनिया और इसके साथ ही इसमें ऐड करेंगे पाँच से छः लहसुन की कलियाँ, आधा इंच अदरक का टुकड़ा, तीन हरी मिर्च। थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको हम पीस लेंगे। आलू भी यहाँ पे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। इसको हम ट्रांसफ़र कर लेंगे प्लेट में और सेम तेल में हम ऐड करेंगे जीरा, तेज पत्ता और एक साबुत लाल मिर्च। इसको हम थोड़ा सा भून लेंगे और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक बारी कटा हुआ प्याज। प्याज को भी हम अच्छे से भून लेंगे और इसके साथ ही अब इसमें ऐड कर देंगे हींग, हल्दी, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, सब्जी मसाला, धनिया पाउडर और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर। इसको हम अच्छे से भून लेंगे सभी मसालों को। इसके बाद ही इसमें ऐड कर देंगे जो हमने ग्रेवी का मिक्सचर ऐड करा था उसको और इसे भी हम थोड़ा सा भून लेंगे चलाते हुए इस तरीके से। और अब हम इसे एक मिनट के लिए कवर करके पका लेंगे और अब हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने आलू फ्राई करे थे उनको। इसके साथ ही ऐड करेंगे इसमें स्वाद के अनुसार नमक, थोड़ी सी कसूरी मेथी और आलूओं को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसाले के साथ इस तरीके से। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे आधा कप पानी और पानी के साथ हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और बहुत ही अच्छा ऑप्शन होने वाला है ये आपके लंच के लिए और ब्रेकफास्ट के लिए। अब इसे तीन से चार मिनट के लिए कवर करके पकाएँगे और इसको हम एक बार चेक कर लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको। और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच अमचूर पाउडर और थोड़ा सा हरा धनिया गार्निशिंग के लिए और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये रेडी है हमारे चटपटे Chutney wale Aloo. आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।